गुड इवनिंग छात्रों, मैं दीपक सिंह, व्यवसायिक शिक्षक। NCC नोटिस लग चुकी है। तो उस हिसाब से आपके पेज पे भी है। देखिए सुधीर राजभर जी, ये और इसमें मैं आपको व्यवसायिक के छात्रों को बताना चाहूँगा। अजय यादव जो कि व्यवसायिक छात्र हैं, अंकित राजभर व्यवसायिक छात्र हैं, ऑटोमोबाइल से हैं, अजय यादव जी इलेक्ट्रॉनिक्स से हैं, और आनंद संदीप, अनिल, अभिषेक, विक्की विक्की रामुग्रा राजभर ये भी व्यवसायिक से हैं। दिवाकर पाल जी सेलेक्टेड व्यवसायिक से हैं, और उसके बाद सेलेक्टेड में आपका अभिषेक राजभर जी लास्ट जो है बीसवें नंबर पे अभिषेक राजभर ये भी व्यवसायिक से हैं, सेलेक्टेड हैं। इसमें चार लड़के व्यवसायिक के इलेक्ट्रॉनिक्स के, जैसे अभिषेक, विक्की एंड अजय और विजय, अजय, विक्की, अजय और अभिषेक, विजय, विक्की, चार लड़के इसमें सेलेक्ट हैं, जो कि इसमें मैं अपने लिस्ट में देख रहा था। तो ये हैं इसमें चार लड़के जो कंफर्म है, दिवाकर पाल, अजय यादव एंड अभिषेक राज, अभिषेक राजभर, अभिषेक राजभर ये सॉरी मैं पिछली बार इनको वीडियो में गलत बता गया, अभिषेक राजभर ये सेलेक्टेड हैं। तो अभिषेक राजभर सेलेक्टेड हैं और उसके बाद दिवाकर और विक्की और अजय भी वेटिंग में हैं। विकेश यहाँ नीचे हैं, आदित्यनाथ, विजय यादव और विकेश, ये तीन लड़के इलेक्ट्रॉनिक्स में ये आपके उसमें हैं, वेटिंग में हैं। बाकी करीब सात लड़के मैं बता रहा था आपको। तो एक दो तीन इसमें देखते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात उधर है, तो सात में सी दिवाकर पाल कंफर्म है और अजय यादव कंफर्म है। दूसरा तीसरा अभिषेक राजभर अभी आपको हमने दिखाया, ये अभिषेक राजभर कंफर्म है। और लास्ट यहाँ विक्की रामुग्रह भूगोल लिया, ये भी कंफर्म है। तो चार लड़के तो ये कंफर्म हुए और तीन लड़के जो हैं व्यवसायिक के, इलेक्ट्रॉनिक्स की बात कर रहा हूँ मैं, विकेश का और आदित्य और विजय यादव। और एक इसमें है जिसको मैं जानता हूँ, उसका फॉर्म भी भरा हूँ, तो अंकित या राजभर करके लड़का है, ये ऑटोमोबाइल में है। और बाकी लड़के अपना देख सकते हैं इसमें।
और थोड़ा आप लोग चार तारीख को बाबू भगवान सिंह की जयंती है तो सवेरे दस, नौ, दस बजे आप लोग आइए तो फूल माला भी चढ़ा सकते हैं और साथ में अपने इस टॉपिक को आप पूछ भी सकते हैं। और या अगर चार चार को नहीं तो पाँच को आके आप अपने क्लास को भी अटेंड करिए और साथ ही साथ इसको भी अपना एन ओ सर जो आपके हैं राजीव राजेश यादव जी, उनसे समझ बूझ के कि क्या करना है, कैसे करना है। और ये रिज़र्व में हमारे सेकंड, थर्ड, फोर्थ पे हमारे तीन लड़के रिज़र्व हैं। ये रिज़र्व कंफर्म भी होता है और पिछले साल कंफर्म हुआ था दो चार लड़कों का, जैसे उमेश राजभर, गुलशन राम का। तो उसमें कुछ नहीं, अपनी अटेंडेंस वगैरह परेड में सही लगाएँ, सही से रहें तो होता है। तब कैसे होता है ये एन ओ सर बताएंगे आपको ज़रूर। मैनी मैनी thanks छात्रों, छोटा सा वीडियो है, कुछ गलतियां भी हो गई होंगी क्योंकि कन्फ्यूज़न को लेके मुझे, लेकिन सही है, आपको समझ में आ गया होगा।